Hello everyone, myself Hemant Tubre स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है सर आपको क्वालिटी एजुकेशन फुल कंटेंट के साथ। सर दो चार चैप्टर नहीं, पूरा कंटेंट जो CBSE ने डिसाइड किया है पूरा आपको मिलेगा, दो चार में नहीं छोड़ेंगे आपको। और जो कंटेंट डिलीट किया है वो भी मिलेगा सर, क्योंकि वो कंटेंट कहां पर अवेलेबल है आपका, अभी भी जेई और नीट में है, तो छोड़ना नहीं है। तो मैं जहां तक देख रहा हूं कि पिछली क्लास में अपनी बात हो चुकी थी, class 12th chemistry चल रहा था, सोल्यूशन चल रहा था, राउल्ट्स लॉ निपटा दिया था, राउल्ट्स लॉ निपटा दिया था सर। अब आगे क्या? तो मैंने कहा ठीक है सर, <coughs> आपने एक लॉ दे दिया राउल्ट्स लॉ। अब भैया कुछ लोग होते हैं कि लॉ तो दे दिया गया, मानना नहीं मानना उनके हाथ में। हाँ सर ये बात भी है, मानना नहीं मानना उनके हाथ में, क्योंकि अगर मैं बात करूं जैसे आप लोग स्कूल में जाते हो है ना, तो आप लोग बोलते हो सर मैंडेटरी है आपको असेंबली को अटेंड करना है। आपको रोज बोला जाता है ना कि भैया आपको टाइम से पहले आना है और असेंबली को अटेंड करना है। मैंने कहा ठीक है अच्छी बात है, लेकिन फिर भी आप देखते होंगे गेट लग जाता है, कुछ लोग बाहर खड़े रहते हैं जो लेट आते हैं, जिनमें हम भी थे कि भैया आपने लॉ बनाया है लेकिन हम लॉ को तोड़ेंगे। लेकिन कुछ लोग इस लॉ को मानेंगे भी, कुछ लोग <coughs> ऐसे होंगे जो इस लॉ को मानेंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जो इस लॉ को क्या कर देंगे, तोड़ देंगे कि नहीं सर नहीं मान रहे, कुछ कर लोगे क्या ऐसा। तो जो इस लॉ को मान गए भैया वो अच्छे बच्चे लोग है ना, आज्ञाकारी शिष्य, और जो नहीं मानते उनको अपन कहते हैं कैसे हैं भैया, <coughs> बिल्कुल भी आज्ञाकारी नहीं है, मानता ही नहीं है, सुनता ही नहीं है। ऐसे ही सर राउल्ट्स लॉ के साथ भी हुआ। राउल्ट्स ने बोला सर हर सोल्यूशन को मेरे लॉ को मानना है, राउल्ट्स लॉ ने बोला। लेकिन बाकी लोग ने, कुछ लोग ने बोला जी सर जी सर हम आपका लॉ मानेंगे, बिल्कुल हम मानेंगे। बाकी कुछ कहते कैसे, और कुछ लोग ने बोल दिया झुकेगा नहीं साला, नहीं मान रहे, कुछ कर लोगे क्या। तो मैंने कहा यार ठीक है भाई। तो बेसिकली आपके पास <coughs> सॉरी ऐसे कई सारे सॉल्यूशंस आपके सामने आने लगे जो ये कहने लगे सर कि हम लॉ को मान लेंगे तो हम अच्छे बच्चे हो गए, हमको कह देंगे आइडियल सॉल्यूशन। और जो लॉ को नहीं मानेंगे, कौन से लॉ को, राउल्ट्स लॉ को ऑबे नहीं करेंगे, उनको अपन ने कह दिया गंदे बच्चे, गंदे बच्चे मतलब नॉन आइडियल सॉल्यूशन। बात समझ गए? आइडियल मतलब श्री रामचंद्र जी, मर्यादा पुरुषोत्तम। आइडियल मतलब जो यार हर काम को माने, हर काम को अच्छे तरीके से कर दे, जो बोला जाए वो कर दे। राउल्ट्स लॉ ने बोला भैया मेरा वेपर प्रेशर इतना होना चाहिए, आइडियल ने बोला हो जाएगा। उनने कहा इतना होना चाहिए, उसने कहा हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा।
अब भैया एक नॉन आइडियल से बोला सर इतना होना चाहिए, कहता क्यों, मेरा प्रेशर, मेरा वेपर प्रेशर क्यों होगा तुम्हारे बोलने पे, मैं तो अलग जाएगा, कोई लॉ वो नहीं मान रहा हूं, तो वो क्या हो जाएगा सर, नॉन आइडियल। क्या हो जाएगा, नॉन आइडियल। मतलब ये बात छिड़ गई, ये बात देखने को मिली, क्या बात देखने को मिली कि जो सॉल्यूशंस थे, जो सॉल्यूशंस थे उनको दो कैटेगरी में पार्ट कर दिया। कितने कैटेगरी में पार्ट किया सर, दो में। एक को नाम दिया आइडियल सॉल्यूशन और एक को नाम दिया नॉन आइडियल। और ये बांटा कैसे गया, ये बांटा कैसे गया सर, एक बेसिस पे बांटा गया, राउल्ट्स लॉ के बेसिस पे। किसके बेसिस पे, राउल्ट्स लॉ के। राउल्ट्स लॉ आपको पता ही है क्या था, अपन ने राउल्ट्स लॉ देखा था कि टोटल वेपर प्रेशर जो होगा भैया वो P naught A into X A plus P naught B into X B, इसके बराबर होगा। इस लॉ को जो ओबे कर रहा था, जो इस लॉ को ओबे करेगा वो कहलाएगा आइडियल सॉल्यूशन, और जो इस लॉ को ओबे नहीं करेगा उसको क्या कहेंगे अपन, नॉन आइडियल सॉल्यूशन। इतनी बात क्लियर हुई सर, मान लिया। तो ये वाले अच्छे बच्चे आज्ञाकारी शिष्य जो आप लोग हैं, ये गंदे बच्चे आज्ञाकारी बिल्कुल नहीं थे, जैसे कि हम लोग, बैठना पीछे है, है ना, क्लास में गोटी दे देना है, नहीं पढ़ना, ठीक है, टीचर पढ़ा रहा है उसकी मस्ती करना है, उसको पढ़ाने नहीं देना है। तो ये सारे काम कौन करता है भैया, नॉन आइडियल। कहता है डायरी रोज लाना है, उनकी डायरी पता नहीं बेच खाए, ऐसा होता था हमारे साथ, पता चलता आखिरी में निकलती थी हमारी डायरी, अच्छा कहीं छुपा के रखा दी थी, ऐसा होता था, डायरी नहीं है हमारे पास। तो वो सब क्या होंगे सर, नॉन आइडियल होंगे। और जो सारे काम यूनिफॉर्म, पहली कॉलर बटन बंद होगी, ऊपर तक टाई होगी, वो आइडियल। और हमसे जब बात करते थे भैया पहली कॉलर नीचे और आपकी टाई यहां लटक रही है, ऐसा होता था। ठीक है, बात समझ रहे। ये बोलते थे भैया शर्ट इन करके रखना है, आइडियल वाले सब शर्ट इन करके आते थे, नॉन आइडियल है काई की शर्ट इन, पता चल रहा है यहां से निकल रही है, यहां से बाहर जा रही है, ऐसी शर्ट जाती थी। तो सर जो लॉस को, रूल्स को ना माने उनको कहते हैं नॉन आइडियल, जो रूल्स और सारे लॉस को ओबे कर जाए उनको कहते हैं अपन आइडियल। अब अगर ये बात किसकी चल रही है सर, सोल्यूशन की बात चल रही थी, तो सोल्यूशन के लिए जो लॉ था वो था राउल्ट्स लॉ। तो भैया आइडियल वो होगा विच ओबे, क्या बोला मैंने, विच ओबे राउल्ट्स लॉ, हर कंसंट्रेशन पे, हर टेम्परेचर पे। जो हर कंसंट्रेशन और हर टेम्परेचर पे राउल्ट्स लॉ को फॉलो करेगा, इस फॉर्मूले को अप्रूव देगा, कहेगा जी मैं बिल्कुल आपके इस फॉर्मूले से सहमत हूं, वो क्या कहलाएगा, आइडियल सॉल्यूशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा सर, आइडियल। लेकिन जो बोल दे आ, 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 बिल्कुल भी नहीं, which do not obey Raoult's law. जो राउल्ट्स लॉ को बिल्कुल भी नहीं मानना चाहता उसको अपन क्या कहेंगे बेटा? नॉन ideal solution. क्या कहेंगे बेटा? Non ideal solution. बात समझ पा रहे हैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो <coughs> सॉल्यूशंस को दो कैटेगरी में बांटा गया on the basis of Raoult's law. जो राउल्ट्स लॉ को और उसके फॉर्मूले को सेटिस्फाई कर रहा है, ओबे कर रहा है, सम्मान दे रहा है, अप्रूव कर रहा है, उसको नाम दिया ideal solution. जो कह रहा है नहीं मैं तो अलग चलेगा, जो करना है कर लेना, किससे बात करनी है? प्रिंसिपल से कर लेंगे ना, दिन रात प्रिंसिपल के चक्कर काट रहा है, ठीक है, वो सारे क्या कहलाएंगे? नॉन आइडियल। जो राउल्ट्स लॉ को क्या कह रहे हैं, हम नहीं करेंगे ओबे, जो करना है कर लो, तो उनको अपन क्या नाम देंगे? नॉन आइडियल। तो मतलब आप लोग समझ गए होंगे सर कि अब हम उस फेज पे चले गए हैं जब हमें अच्छे से स्टडी करना है ideal solution, जो राउल्ट्स लॉ को ओबे करे उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगी, कौन से सॉल्यूशन को आइडियल बोलेंगे, और फिर हम पढ़ेंगे नॉन आइडियल जिसमें जो राउल्ट्स लॉ को बिल्कुल नहीं मानेगा और एक डायलॉग बोलेगा झुकेगा नहीं मैं, अपने उस पर चलेगा, राउल्ट्स लॉ के नीचे काम नहीं करना है मेरे को, तो उसको भी देखेंगे कि उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है और उसके क्या काम है। बात समझ पा रहे हैं? <coughs> इतना अपन को देखना है। जरा आ जाते हैं ऊपर क्या लिखा हुआ है वो भी पढ़ लेते हैं, आ जाओ। <coughs> A solution is a homogeneous mixture, ये तो हमें पहले से ही पता है, होमोजीनियस मिक्सचर होता है of two or more chemically non reactive species, वो आपस में केमिकली रिएक्ट नहीं करने चाहिए, ये बात हमने पहले भी करी हुई है। Composed of only one phase, मतलब उनको जब कंबाइन कर दिया जाए तो उसका एक ही फेज बने, या तो सॉलिड बने या तो लिक्विड बने या तो गैस बने। और मैंने आपको बताया था कि हमें जो फेज पढ़ना है सॉल्यूशन का वो पढ़ना है लिक्विड फेज। कौन सा फेज पढ़ना है सर? Liquid phase. फिर solution can be ideal और non ideal depending on whether they obeys Raoult's law और नॉट. सॉल्यूशन दो पार्ट में कैटेगराइज किया गया है, एक होता है आइडियल और एक होता है नॉन आइडियल। किसको आइडियल बोलेंगे? जो सर राउल्ट्स लॉ को फॉलो कर जाए। किसको फॉलो कर जाए सर? राउल्ट्स लॉ को। <coughs> किसको नॉन आइडियल बोलेंगे? जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो ना करे। और राउल्ट्स लॉ क्या होता है सर? ये P solution equals to P naught A into X A plus P naught B into X B. इसको अपन क्या कहते हैं बेटा? राउल्ट्स लॉ। क्या कहते हैं? Raoult's law. क्लियर है यहां तक बात? पक्का क्लियर है? ठीक है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट मारो। चलिए कर लिया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है सर? समझ में आया क्या बोलना चाह रहे हैं कि बेसिकली सॉल्यूशन को दो पार्ट में क्लासिफाई कर दिया, आइडियल और नॉन आइडियल। अब सबसे पहले पढ़ेंगे सर आइडियल क्या होता है। आइडियल को देखेंगे सर, आइडियल बच्चे कौन होते हैं और आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है। तो सर ये तो आपने बता ही दिया, ideal solution तो वो होता है जो राउल्ट्स लॉ को क्या करेगा, फॉलो करेगा। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा ठीक है, चलो अब देख लेते हैं। आ जाओ जरा, आ जाओ जल्दी आ जाओ सर, मजा आने वाला है।
These solutions obeys Raoult's law at all temperature and concentration. बात समझ गए? मतलब <coughs> आइडियल सॉल्यूशन वो सॉल्यूशंस होंगे जिसमें राउल्ट्स लॉ को क्या किया जाए, फॉलो किया जाए, ओबे किया जाए, राउल्ट्स लॉ की हर बात को मान लिया जाए। वो आज्ञाकारी शिष्य आपके स्कूल में, आपकी क्लास में भी होते हैं जो टीचर की हर बात को मानते हैं, जो टीचर की हर बात को मानते हैं, हर रूल्स को फॉलो करते हैं, उन्हीं को आइडियल स्टूडेंट कहा जाता है। और उन्हीं को मैं सॉल्यूशन के टर्म्स में क्या कहूंगा, आइडियल सॉल्यूशंस कहूंगा। क्या कहूंगा? आइडियल सॉल्यूशंस कहूंगा। और <coughs> वो स्टूडेंट हर समय बात मानता है, ये नहीं कि सुबह मूड हुआ तो बात माना, दिन में नहीं मानेगा, रात को नहीं मान रहा है, चार दिन बाद नहीं मान रहा है, सर साल भर मानता है। इसीलिए यहां भी वही लिखा है, ऑल टेम्परेचर एंड कंसंट्रेशन पे ये सॉल्यूशन भी बात मानेगा हर जगह पे। आप टेम्परेचर कितना भी <laughs> बढ़ा लो या कम कर लो, कितना भी कंसंट्रेशन बढ़ा लो या कम कर लो, ये राउल्ट्स लॉ को फॉलो करेगा। तभी इसका क्या नाम रखा है सर? Ideal solution. क्या नाम रखा है? Ideal solution. बात क्लियर है? बात पक्का? पक्का। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो सर, आगे बढ़ो। क्या बोल रहा है? They are form by mixing two और मोर कंपोनेंट्स। आइडियल सॉल्यूशन कैसे बनाएंगे? दो कंपोनेंट या फिर दो से ज्यादा कंपोनेंट को मिला दो। That have identical molecular size, structure and intermolecular forces, and intermolecular forces. इसको थोड़ा पैक कर देते हैं सर, इसी पे बात करनी है अभी। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कहने का क्या मतलब है सर? वो ये कह रहा है ये वो दो सॉल्यूशंस होंगे जो दिखते एक जैसे होंगे, जिनका मॉलिक्यूलर मास एक जैसा होगा और उनके बीच का इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस भी कैसा होगा, एक जैसा होगा। उन्हीं सॉल्यूशंस को अपन क्या कहेंगे? आइडियल सॉल्यूशंस कहेंगे। मैंने कहा ठीक है सर, एक बार और समझ लेते हैं कि इंटरमॉलिक्यूलर का मतलब क्या होता है और सारी चीजों को। देखिए सर, अब समझाता हूं। मान लो ये एक बीकर ले लिया, इस बीकर में लिक्विड ए है। कौन है सर? लिक्विड ए है, पूरा ए ही ए होगा। अगर सर ए और ए होगा तो डेफिनेटली इसके बीच में ए और ए के बॉन्ड भी होंगे, होंगे कि नहीं होंगे? ए ने ए के साथ बॉन्ड बना के रखे होंगे। हाँ सिंपल सी बात है ना सर, ए ने ए के साथ बॉन्ड बना के रखे होंगे, एक ए ने दूसरे को बॉन्ड ए को पकड़ के रखा होगा, फिर एक और ए ने दूसरे ए को पकड़ के रखा होगा, फिर एक और ए ने दूसरे ए को पकड़ के रखा होगा, एक और ए ने दूसरे ए को पकड़ के रखा होगा। दैट मींस कि इन दोनों ए ए के बीच में एक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होगा। लेकिन सर देखिए, ये ए के अंदर का ही फोर्स है, किसी दूसरे के साथ फोर्स नहीं है। तो इस तरीके के फोर्स को पता है क्या नाम दिया जाता है? जरा ध्यान से सुनिएगा, इसको कहा जाता है बेटा इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस। इंट्रा Molecular forces, क्योंकि अपने अंदर है, अपने ही अंदर है, किसी और के साथ नहीं है। भैया ये वही वाली बात हो गई, ए और ए के साथ मोहब्बत थी और मोहब्बत में भैया बीच में क्या था, बहुत ज्यादा प्यार था। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस, ए के ए के साथ, किसी और के साथ नहीं है भाई, एक ही घर की बात हो रही है, और एक ही घर की बात हो रही है तो घर के अंदर की बात हो गई, घर के अंदर की बात हो गई तो भैया आपसी वाली बात हो गई, आपसी वाली बात को बोला जाता है इंट्रामोलिकुलर। क्या बोला जाता है सर? इंट्रामोलिकुलर। मतलब ए और ए के बीच में जो बॉन्ड था वो था इंट्रामोलिकुलर, ठीक है। और ये कौन था? लिक्विड ए। अब ऐसा मान लो एक और ले लेते हैं, एक और ले लेते हैं, ये ले लेते हैं लिक्विड बी। क्या ले लेते हैं सर? लिक्विड बी। अब समझना, समझना बहुत मजेदार चीज है। इसके अंदर किस किस के बॉन्ड होंगे सर? सर बी बी के बॉन्ड होंगे। अच्छा ये भी क्या कहलाएगा सर? इंट्रामोलिकुलर, क्योंकि ये एक दूसरे घर की कहानी है लेकिन वो भी उनके अंदर की बात है। बी और बी के साथ भी मोहब्बत है और दोनों के बीच में बहुत प्यार है, इसीलिए बी और बी के बीच में भी क्या होगा? इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस। और आप समझना, बात समझिएगा सर, ए ए के बीच में जितनी मोहब्बत थी उतनी मोहब्बत बी बी के बीच में भी थी। बी और बी है ना, बी बी नहीं, बी बी के बीच में मोहब्बत नहीं, बी वाला और बी वाले के बीच में मोहब्बत है। मतलब जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ए और ए के बीच में था वही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बी और बी के बीच में। बात समझ रहे हैं? ठीक है। अब दोनों को मिला दो, दोनों को मिला दो, तो अब क्या हो जाएगा? जब दोनों को मिला देंगे, दोनों को मिला दिया, जब दोनों को मिला दिया तो अब इसके अंदर क्या हो गया sir? Liquid A plus liquid B हो गया क्या नहीं हो गया? और सर दो अलग लोगों को मिलाया, ठीक है। तो अब इसके अंदर सर ऐसा नहीं है ए ए तो अभी भी होंगे क्योंकि ए ए वाले भी प्रेजेंट है, एक और होंगे sir B B B B होंगे जो पहले इसके अंदर थे, है थे कि नहीं सर? लेकिन एक नया बॉन्ड बनेगा जो इन दोनों के बीच में बनेगा, जो क्या रहेगा सर? ए और बी का बॉन्ड। ए ए तो यहां से मिल गया, बी बी मेरे को यहां से मिल गया, लेकिन जब दोनों को मिलाया तो कुछ बॉन्ड टूटे होंगे और कुछ नए रिश्ते बने होंगे, और वो नए रिश्ते कौन से हैं? ए और बी। और ये अगर आप ध्यान से देखें तो दो लोगों को मिलाने से बने, दो अलग-अलग घर की कहानी थी उसको एक साथ लेके आए, दो अलग-अलग घर थे, इसीलिए इसको बोला जाएगा सर इंटर Molecular forces. बात समझ गए? बात समझ गए सर? क्या कहना चाह रहा हूं, जब भी बात करूंगा इंटरमॉलिक्यूलर मतलब दो लोगों के बीच की बात है, अलग-अलग लोगों के बीच की बात है, और जब मैं इंट्रा की बात करता हूं तो एक ही जगह की बात है। पॉइंट समझे? जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, मान लो आपके आज स्कूल में इंटर कॉम्पिटि-, इंटर स्कूल कंपटीशन हो रहा है। इंटर स्कूल कंपटीशन का मतलब आपका स्कूल होस्ट कर रहा है और एक बास्केटबॉल के मैचेस हैं और अलग-अलग स्कूल्स को उन्होंने न्योता दिया है कि आप लोग आइए हमारे साथ खेलिए, अपन विनिंग प्राइज करेंगे। <coughs> तो नाम क्या रखा सर? इंटर स्कूल, क्योंकि सर अलग-अलग स्कूल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसीलिए उसका नाम क्या है सर? इंटर स्कूल। इसीलिए मैंने यहां पे क्या रखा? इंटरमॉलिक्यूलर। क्यों? क्योंकि ए वाला अलग था, बी वाला अलग था, दोनों को मिलाने के बाद ए बी बॉन्ड बना है, तो इसको क्या कहेंगे? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। और अगली बात, अगली बात, <coughs> अगर आपका स्कूल किसी को नहीं बुला रहा, कह रहे हट, किसी को नहीं बुलाऊंगा, अपने स्कूल में ही कंपटीशन रखा है, मतलब बारहवीं क्लास ले ली, बारहवीं क्लास के चार ग्रुप बना दिए उसने, उसने कहा sir group A, group B, group C, group D, बारहवीं क्लास के मैचेस करवा दिए उसने, तो एक ही स्कूल के अंदर हुए, एक ही स्कूल के बच्चे थे, तो उसको कहेंगे इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस। तब मैच होगा इंट्रा स्कूल कंपटीशन। इंट्रा मतलब अंदर ही अंदर ही, कोई दिक्कत की बात नहीं। और जब अलग-अलग स्कूल पार्टिसिपेट कर रहे थे तो क्या कहा था सर? इंटरमॉलिक्यूलर या फिर इंटर स्कूल कंपटीशन। तो जब अलग-अलग आ जाते हैं तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस आ जाते हैं, और जब एक ही रहते हैं तो क्या हो जाता है? इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस हो जाते हैं। और सर ये लोग आपस में रहेंगे बराबर, मतलब कैसे? जैसे कि जो ए ए का बॉन्ड था और जो बी बी का बॉन्ड था, ये दोनों बॉन्ड कैसे थे सर? कौन से बॉन्ड है ये दोनों? <coughs> इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस थे इसके बीच में। कैसे थे बेटा? इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस थे ना, देखो ना दोनों के बीच में इंट्रामोलिकुलर थे। ये किसके बराबर रहेंगे सर? ये बराबर रहेंगे, ये बराबर रहेंगे ए और बी के, मतलब किसके बराबर हो गए? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। मतलब ये कहना चाह रहे हैं सर, ए ए के बीच में जितनी मोहब्बत थी वही मोहब्बत बी बी के बीच में थी, और वही मोहब्बत ए और बी के बीच में थी। मोहब्बत कहीं कम नहीं हुई, फोर्सेस कहीं कम नहीं हुए। जो इनके बीच में force of attraction A A का था, वही force of attraction B B का था, और वही force of attraction A B का था। तब जाके वो सोल्यूशन जो तैयार हो रहा है वो कौन सा सोल्यूशन होगा सर? ideal solution होगा।
कौन सा होगा सर? Ideal solution होगा। देखिए फिर से पढ़ेंगे, दे आर फॉर्म्ड, कौन? Ideal solution are formed by mixing two और more component that have identical molecular mass या साइज, स्ट्रक्चर और सेम इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। बात समझ पा रहे हैं? तो आइडियल सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करेगा, और वो कब करेगा? जब ए ए की मोहब्बत, बी बी की मोहब्बत और ए बी की मोहब्बत कैसी हो? सेम हो। मतलब तीनों के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसे हो सर? बराबर हो। अगर इसमें 10 यूनिट का फोर्स है, इसमें 10 यूनिट का फोर्स है, तो इसके अंदर भी कितना हो? 10 यूनिट का फोर्स हो। तब जाके हम कहेंगे कि भैया आगे चल के इस सोल्यूशन को क्या नाम दिया जा सकता है सर? Ideal solution. क्या नाम दिया जा सकता है सर? Ideal solution. क्लियर है यहां तक बात? यह पहला कैरेक्टरिस्टिक्स होगा आइडियल का, पहला कैरेक्टरिस्टिक्स कि ए ए के बॉन्ड और बी बी के बॉन्ड किसके बराबर होंगे सर? ए बी के बॉन्ड। मतलब ए के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था, बी बी के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था, वही सेम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कब होगा? जब आपने सोल्यूशन बना लिया किसका? ए और बी का। क्लियर है बात? पक्का कंफर्म? चलो मारो एक बार, ठोको जल्दी स्क्रीनशॉट, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट करो। चलिए कर लिया <coughs> नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। चलो आगे बढ़े। ये बात समझ में आई ना कि सर ये पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है आइडियल किसका? आइडियल सॉल्यूशन का, कि ए ए और बी बी का जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस है वो किसके बराबर होना चाहिए सर? ए बी के बराबर होना चाहिए। सबकी मोहब्बत बराबर रूप से होनी चाहिए। चलिए देखिए सर पहला ये <coughs> पहला यही आ गया, intermolecular forces of attraction between A A and B B are almost equal to A B. मतलब जो ए ए का बॉन्ड था और जो बी बी का बॉन्ड था वो किसके बराबर निकला सर? ए बी के बॉन्ड के बराबर। ये जो है ये पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है इसकी, किसकी सर? आइडियल सॉल्यूशन की। आइडियल सॉल्यूशन की पहली कैरेक्टरिस्टिक्स आपके सामने रख दी है जो ये कहना चाह रही है, ठीक है। और आइडियल सॉल्यूशन कौन से लॉ को फॉलो करता है सर? राउल्ट्स लॉ को। राउल्ट्स लॉ क्या कहता है sir? P solution equals to P naught A into X A plus P naught B into X B. ये कहता है अपना कौन सा आइडियल सॉल्यूशन। वो ये कहता है कि सर इस फॉर्मूले से आपने वेपर प्रेशर कैलकुलेट किया, कुछ वैल्यू आई, क्या आई सर? कुछ वैल्यू आई। इस फॉर्मूले से आपने वेपर प्रेशर कैलकुलेट करके लाए, ये वाले फॉर्मूले से <coughs> आपने कैसे निकाला देखो, एग्जांपल भी बताता हूं।
ये आपका लिक्विड ए है, ठीक है। चलिए इसके नीचे आग लगा दें, लगाओ जल्दी आग लगाओ सर। ये है आपका एक लिक्विड ए, जैसे इसके आग लगाए तो इसके वेपर्स बने होंगे, बने होंगे कि नहीं बने होंगे सर? बने होंगे, डेफिनेटली बने होंगे। लेकिन अभी मैं इसका वेपर प्रेशर नहीं बोलूँगा, मैं कहूँगा जब तक ये क्या ना आ जाए, इक्विलिब्रियम में ना जाए। जैसे ही इक्विलिब्रियम में आ जाएगा तो इसका भैया वेपर प्रेशर आएगा, वो आएगा पी नॉट ए। क्या आएगा सर? पी नॉट ए। क्लियर है? चलो आगे बढ़ो। मैंने कहा एक और बनाया, ये काफी बार कर चुके हैं अपन, याद आया? ये लीजिए, अब मैंने ले लिया लिक्विड बी। क्या ले लिया सर मैंने? लिक्विड बी ले लिया, प्योर लिक्विड है, ये भी प्योर लिक्विड ए था, ये भी प्योर लिक्विड बी है। अब इसको हीट करेंगे तो इसके भी वेपर्स बनेंगे सर, बनेंगे क्या नहीं बनेंगे? लेकिन अभी वेपर प्रेशर नहीं बोलूँगा जब तक क्या ना आ जाए, इक्विलिब्रियम ना आ जाए सर। जब इक्विलिब्रियम आएगा तभी तो हम काम कर पाएँगे। ये हीट करी थी इसको, ठीक है। बोलोगे सर वेपर्स पहले बना दिया बाद में हीट कर, अरे समझ जाओ बाबू। तो भैया एक टाइम पे इक्विलिब्रियम आ गया होगा तो इसका भी वेपर प्रेशर आएगा, और वेपर प्रेशर कितना आया होगा सर? उसको बोलेंगे pure vapour pressure of B. क्यों सर प्योर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि सर लिक्विड ए <coughs> अकेला लिक्विड था और लिक्विड बी भी अकेला था, जब अकेला होता है तो प्योर कहलाता है। तो ये हो गया पी नॉट ए, ये हो गया पी नॉट बी. आपने इनकी वैल्यूज यहाँ से निकाल ली, निकाल ली। चलो अब आपने दोनों को मिला दिया। अब आपने क्या करा सर, दोनों को मिला दिया। कौन से कलर से बनाए? बढ़िया, ये ये वाला कलर लेंगे। अब आपने दोनों को मिला दिया, दोनों को आपने क्या करा सर, मिला दिया। अब इसके अंदर आपका लिक्विड ए भी है और लिक्विड बी भी है, और दोनों मिलके बन जाएँगे आपके सोल्यूशन। क्या बन जाएँगे सर? सोल्यूशन। अब इसको हीट करो, अब इसको क्या करो सर, हीट करो, हीट करो। जैसे ही आप हीट करोगे तो सर इसके वेपर्स बनेंगे, ये लीजिए। और अभी इसके वेपर को नहीं नापेंगे, <coughs> अभी पहले इसको इक्विलिब्रियम में आन देंगे। जब ये इक्विलिब्रियम में आ जाएगा तो इसके वेपर को क्या कहा जाता है आप लोग जानते हो, पी सॉल्यूशन, मतलब total, total vapour pressure of solution, total vapour pressure of solution. और आपने इसको कैसे नापा? एक मशीन से नापा। इसकी कोई वैल्यू आई, इसकी कोई वैल्यू आई, मान लो इसकी वैल्यू आपको मिल गई कुछ एक्स, ठीक है, एक्स बार मिल गई, वेपर प्रेशर है, प्रेशर नापना है तो एक्स बार वैल्यू मिल गई। किसकी? इसकी। आपने कैसे नापा? वो मशीन जो लगाई थी, यहाँ पर जो मशीन लगी थी उस मशीन में कोई ना कोई रीडिंग आई होगी, पहले वो रीडिंग बदल रही होगी, एक टाइम पे <coughs> इक्विलिब्रियम आ गया होगा। इक्विलिब्रियम आने के बाद यहां पर एक वो वैल्यू आ गई, वो कितनी आ गई सर? एक्स बार। मैंने कितनी मान ली? एक्स बार मान ली। मैंने कहा ठीक है, तो फाइनली आपको total vapour pressure of the solution मिल गया, कितना मिल गया? एक्स बार मिल गया। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा सर अब अपन राउल्ट्स लॉ को भी तो फॉलो करें, ये तो मैंने कैसे एक्सपेरिमेंटली नापी, लैब में ले गया, लैब में रखा, उसकी मशीन में देखा, मैंने कहा आ गया भाई, अब मेरे को इस फॉर्मूले से नापना है, मुझे आप इस फॉर्मूले से नापना है। तो मैंने कहा ठीक है सर, मेरे पास पी नॉट है, मेरे पास पी नॉट भी है, बस मुझे ये बता दो यहां पर एक्स और <coughs> एक्स भी कितना होगा। तो मैंने कहा सर वो बता देता हूं, क्योंकि मैंने तो डाला है, मुझे पता था ना इसकी क्वांटिटी कितनी है, मुझे ये भी पता था इसकी क्वांटिटी कितनी है, तो मुझे पता होगा कि इसके अंदर जो एक्स ए है वो क्या कहलाएगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट, उसकी क्या क्वांटिटी है, वो कुछ क्वांटिटी ली होगी मैंने, वो मेरे को पता है। फिर एक्स बी भी मेरे को पता है, क्योंकि सर वो क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट, उसको भी मैंने ही लिया है तो मेरे को क्वांटिटी पता होगी। तो मैंने कहा ठीक है सर निकाल लेता हूं मैं, क्या फॉर्मूला होगा सर? अब मैं कैलकुलेट कर रहा हूं किससे, मैथमेटिकल कैलकुलेट कर रहा हूं, वो मैंने एक्सपेरिमेंटल कैलकुलेट करा मशीन में देख के, अब मैं मैथमेटिकल कैलकुलेट कर रहा हूं राउल्ट्स लॉ से। किससे? राउल्ट्स लॉ से। राउल्ट्स लॉ क्या कहता है, पी नॉट ए मतलब pure vapour pressure of liquid है इंटू एक्स ए, एक्स ए बोले तो mole fraction of, mole fraction of solvent plus P naught B. What is P naught B? P naught B is the vapour pressure of pure, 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 pure sir B into X B. X B क्या है sir? Mole fraction of solute, mole fraction of solute. इसकी वैल्यू भी मुझे कुछ पता थी, थी कुछ, इसकी वैल्यू मुझे पता थी, थी कुछ, इसकी वैल्यू भी मुझे पता थी, थी कुछ, इसकी वैल्यू भी मुझे पता थी, थी कुछ। मैंने पूरे फॉर्मूले में रखा। अब यहां से भी पी सॉल्यूशन आया होगा, और पता है कितना आया? पता है कितना आया? बता दूं, बता दूं, चलो बता देता हूं। वो आया सर, देखिए कितना आया, एक्स बार, मतलब राउल्ट्स लॉ की मदद से मैंने जो टोटल <coughs> वेपर प्रेशर निकाला सोल्यूशन का, और वही मैं जब उसको लैब में ले गया था और मशीन लगा के चेक किया था तब भी कितना आया था, एक्स बार। दैट मींस कि भैया इस सोल्यूशन में राउल्ट्स लॉ क्या कर गया, ओबे कर गया, और अगर राउल्ट्स लॉ ओबे कर गया तो इसी को अपन कहते हैं आइडियल सॉल्यूशन। क्या कहते हैं अपन? Ideal solution. मतलब जो एक्सपेरिमेंटली निकाला आपने, क्या निकाला सर? एक्सपेरिमेंटली निकाला with the help of machine, और जो आपने मैथमेटिकली निकाला, कैसे निकाला सर? मैथमेटिकली कैलकुलेट करके राउल्ट्स लॉ से निकाला, वो दोनों कैसे आ गए? Same. That means Raoult's law obey कर गया, राउल्ट्स लॉ फॉलो कर गया, राउल्ट्स लॉ की बात सच हो गई। इसीलिए इस तरीके के सॉल्यूशन को क्या बोला जाता है? Ideal solution.
क्या बोला जाता है? Ideal solution. तो सर ये मेन बात है कि भैया आइडियल सॉल्यूशन वो होंगे जो राउल्ट्स लॉ के इस फॉर्मूले को क्या करेंगे? जस्टिफाई करेंगे। मतलब एक्सपेरिमेंटली जो पी सॉल्यूशन आएगा वो हमेशा इक्वल होगा किसके? मैथमेटिकली जो आप सॉल्व करके निकालोगे पी सॉल्यूशन के, ठीक है। और उसमें पहली कंडीशन क्या रही कि सर, <coughs> सर लिक्विड ए के जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होंगे और लिक्विड बी के जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होंगे वो हमेशा ए और बी की मोहब्बत के बराबर होंगे। मतलब ए ए के फोर्स, बी बी के फोर्स और ए बी के फोर्स, सबके फोर्सेस कैसे होने चाहिए? बराबर होने चाहिए। तभी आपका कौन सा सॉल्यूशन आ सकता है? Ideal solution. तो मैंने आपको यह बता दिया कि सर ऐसा सॉल्यूशन जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करे, इस फॉर्मूले को फॉलो करे, एक्सपेरिमेंटली मैथमेटिकली दोनों और दोनों की वैल्यू सेम आएगी तो उसी को क्या कहेंगे अपन? Ideal solution. और आइडियल सॉल्यूशन की पहली कंडीशन पहचानने की कि the intermolecular forces of liquid A and the intermolecular forces of liquid B is always equal to the intermolecular forces of A and B. क्योंकि पूछता है <coughs> पूछता है what are the characteristics of ideal solution, तब बताने पड़ेंगे, नहीं बता पाएँगे अब पटापट आवाजें आएँगी, ठीक है। तो भैया दोनों के नेचर बराबर <coughs> सेम होने चाहिए, सारी चीज सेम होगी तभी अपन काम कर पाएँगे, नहीं तो काम नहीं कर पाएँगे। इतनी बात क्लियर है? इतनी बात क्लियर है पक्का? चलो अब समझो, अब बात को समझना, <clears throat> अब बात को समझना। <clears throat> सर इधर पे लिक्विड ए में किसके बॉन्ड होंगे? ए ए के, ए ए के बॉन्ड होंगे। इधर लिक्विड बी में किसके बॉन्ड होंगे सर? बी बी के बॉन्ड होंगे। और इधर जो नए बॉन्ड बने हैं वो किसके होंगे? ए और बी के होंगे। मतलब सर क्या होगा अब समझो, ए ए के बॉन्ड थे, बी बी के बॉन्ड थे, जब दोनों को मिलाया गया होगा तो नया बॉन्ड बना ए और बी का बॉन्ड। मतलब कुछ ए के बॉन्ड टूटे होंगे, कुछ बी के बॉन्ड टूटे होंगे, तब जाके नया बॉन्ड बना होगा ए और बी। बना होगा कि नहीं बना होगा सर? मतलब इस पूरी प्रोसेस में कुछ बॉन्ड्स टूट रहे हैं और कुछ बॉन्ड्स बन रहे हैं। बात समझे? बात समझे कि नहीं समझे? ए ए के बॉन्ड टूटेंगे, बी बी के टूटेंगे, पूरे टूटेंगे मैं ये नहीं कह रहा हूं, कुछ टूटेंगे ए ए के, कुछ टूटेंगे बी बी के, तभी तो ए बी जुड़ेंगे, तभी तो एक जगह से कनेक्शन टूटता है, तभी तो दूसरी जगह कनेक्शन जुड़ता है, तभी जाके क्या बनेगा सर? ए बी बनेगा क्या नहीं बनेगा? पक्की बात है। तो आप समझो, मतलब इसके अंदर <coughs> बॉन्ड्स टूट भी रहे हैं और इसके अंदर बॉन्ड्स बन भी रहे हैं। जब बॉन्ड टूटता है तो सर आप जानते हो, जैसे ये पेन है, इस पेन को तोड़ना है तो तोड़ने के लिए मुझे एनर्जी लगानी पड़ेगी, लगानी पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? मतलब सर इस पूरी प्रोसेस में कुछ ना कुछ एनर्जी का चेंज होगा। क्या होगा सर? एनर्जी का चेंज। एनर्जी का चेंज क्यों सर? कहीं बॉन्ड टूट रहे हैं, कहीं बॉन्ड बन रहे हैं।
कई बॉन्ड बन रहे हैं, कई बॉन्ड टूट रहे हैं, कई बॉन्ड टूट रहे हैं, कई बॉन्ड बन रहे हैं। तो जब बॉन्ड टूटते हैं तो बॉन्ड तोड़ने के लिए सर एनर्जी लगानी पड़ती है। लगानी पड़ती है कि नहीं? जरा समझो एक बात, इसको हटा दूं, ये वाले को, ये वाले को हटा दूं, समझ गए ना? ये पहली चीज है। पहले एक स्क्रीनशॉट ले लो भाई, क्योंकि अगर कुछ चीजें हटेंगी ना तो आपको दिक्कतें ना हो। पहले स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया? चलो अब बात को समझना, अब बात को समझना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं मैं भी एक ही बात कर रहा हूं। अब ए में क्या है सर? यही है। अब सर इसको तोड़ना पड़ेगा। क्यों तोड़ना पड़ेगा? क्योंकि सर मुझे <coughs> ए बी बनाना है, तो ए बी बनाने के लिए ए का टूटना अनिवार्य है। तो सर इस बॉन्ड को अगर तोड़ना है, इस बॉन्ड को मुझे तोड़ना है, इस बॉन्ड को मेरे को ऐसे ऐसे तोड़ना है, तो सर एक बात बताइए, अगर दो जोड़े हैं, एक जोड़ा है, उस जोड़े को तोड़ना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? मेहनत करनी पड़ेगी। मुझे अपनी दाल गलानी है तो उनके कबाब में मुझे हड्डी बनना पड़ेगा, मतलब मुझे मेहनत करनी पड़ेगी, मुझे चुगली करनी पड़ेगी, मुझे कोई लाइन बोलनी पड़ेगी। जब मैं बोलूंगा तो एनर्जी जाएगी, या फिर मैं उससे लड़ाई करवाऊंगा तो एनर्जी लगेगी, या फिर मैं अपनी मेहनत करूंगा कि यार इन दोनों का बॉन्ड कैसे तोड़वाया जाए। मतलब सिंपल सी बात है, अगर ये है इसको मैं तोड़ूंगा तो मुझे पेन को एनर्जी देनी पड़ेगी, मुझे पेन को एनर्जी देनी पड़ेगी। तो जब भी एक बॉन्ड, यहां ध्यान से देखिएगा, जब भी एक बॉन्ड ब्रेक होता है तो भैया यहां पर एनर्जी लगती है। क्या होती है सर? एनर्जी लगती है। मतलब ऐसी एनर्जी लगेगी तभी यह बॉन्ड कैसा होगा? टड़ाक से टूट जाएगा। और टड़ाक से टूटने के लिए एनर्जी लगी है, और एनर्जी लगी मतलब एनर्जी अंदर आ रही है, और अगर एनर्जी अंदर आ रही है तो दैट मींस एंडोथर्मिक। इस कंसेप्ट को समझिएगा। मतलब जब भी एक बॉन्ड, <coughs> जब भी एक बॉन्ड ब्रेक होता है, क्या होता है बेटा? ब्रेक होता है, तो उसमें एनर्जी लगती है, और लगने वाली एनर्जी को अपन एंडोथर्मिक कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? एंडोथर्मिक कहते हैं। बात समझना, अगर मुझे इस पेन को तोड़ना है तो इस पेन को एनर्जी देनी पड़ेगी तभी तो टूटेगा, और इस पेन को एनर्जी दे रहा हूं मतलब एनर्जी अंदर जा रही है, और एनर्जी अंदर जाती है मतलब एंडोथर्मिक। क्या बोलते हो? मतलब एंडोथर्मिक। और एंडोथर्मिक का हमेशा पॉजिटिव से बताते हैं, मतलब यहां पर जो एंथैल्पी का चेंज हुआ है वो कैसा है? पॉजिटिव है। कैसा है सर? पॉजिटिव। अभी एंथैल्पी और एनर्जी को एक ही समान समझो, बाद में समझ लेंगे। आप चाहे एनर्जी बोल दो चाहे एंथैल्पी बोल दो, बात एक ही है। मतलब अभी एनर्जी अंदर आ रही है, मतलब एनर्जी कैसी हो रही है? एंडोथर्मिक हो रही है। कैसी हो रही है सर? एंडोथर्मिक हो रही है। अब बात को समझना, सेम केस बी के साथ भी होगा, क्योंकि बी का भी बॉन्ड तोड़ना है। बी का बॉन्ड तोड़ोगे तो एनर्जी अंदर आएगी, अंदर आएगी तो मतलब क्या रहेगी? एंडोथर्मिक रहेगी। मतलब ए और बी <coughs> दोनों के बॉन्ड ब्रेक हो रहे हैं, और जब बॉन्ड ब्रेक होते हैं तो एनर्जी अंदर आती है, और एनर्जी अगर अंदर आएगी, सर ये बात कंफर्म है, अगर एनर्जी अंदर आ रही है तो कैसी रहेगी? एंडोथर्मिक रहेगी। कैसी रहेगी? एंडोथर्मिक। अब मानो, अब बात को मानना, सर आपने अभी पढ़ाया कि ए ए का बॉन्ड और बी बी का बॉन्ड, ए का बॉन्ड और बी बी का बॉन्ड दोनों को तोड़ना है, और दोनों का जो मैग्नीट्यूड है, दोनों का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बराबर है, था क्या नहीं? अभी ये जितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, दो जितनी मोहब्बत इनके बीच में है उतनी मोहब्बत इनके बीच में है, तो जितनी मेहनत इसको तोड़ने में लगेगी उतनी मेहनत इसको तोड़ने में लगेगी। बात कंफर्म है क्या नहीं? तो आप समझिए, मान लो इनकी मोहब्बत को नाप लो, है सर मोहब्बत को नाप लो मतलब इनके फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के मैग्नीट्यूड को नाप लो। मान लेते हैं इनका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो 10 यूनिट का है। कितने का है? 10 यूनिट का। तो इनको तोड़ने के लिए भी 10 जूल की एनर्जी लगेगी। कितनी लगेगी? 10 जूल। बात को समझना, बस बात को समझने की कोशिश करना। <coughs> मतलब ये बॉन्ड का जो मैग्नीट्यूड है, इनकी जो मोहब्बत है वो 10 यूनिट पे टिकी है। कितने पे टिकी है? 10 यूनिट। मैंने एक रैंडम सा ले लिया 10 यूनिट, मतलब 10 यूनिट का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इनके बीच में, किस किस के बीच में? ए ए और बी बी के बीच में। अब समझो तो सर इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को तोड़ने के लिए मुझे पक्की बात है एनर्जी लगेगी, तो कितनी लगेगी? अगर 10 यूनिट का फोर्स था तो मान लो 10 जूल लगेगी। कितनी लगेगी? 10 जूल। मतलब ये जो एनर्जी अंदर आई वो कितनी आई? कितनी आई सर? उस बॉन्ड को तोड़ने में जितनी लगेगी, और बॉन्ड कितने मैग्नीट्यूड का था? 10 यूनिट, तो तोड़ने में कितनी लगेगी? 10 जूल। मतलब सर अंदर आने वाली एनर्जी कितनी थी? 10 जूल। और ये वो एनर्जी है जिसने ए और बी बी को जुदा कर दिया। मुझे छोड़ गए, गाना है क्या नहीं है? बस वही वाली बात है। मतलब 10 यूनिट में <coughs> ए ए जुदा हो गए और 10 जूल में ही बी बी जुदा हो गए। बात समझ में आई? इतनी बात क्लियर है? बात समझे? इनके बॉन्ड को तोड़ने के लिए एनर्जी अंदर आएगी, अंदर आने वाली एनर्जी को कहते हैं एंडोथर्मिक, और दोनों के बीच की मोहब्बत या दोनों के बीच की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितने यूनिट का बोला मैंने? 10 यूनिट मान लो, तो उनको तोड़ने के लिए भी कितनी एनर्जी लगेगी? 10 जूल। ये 10 जूल की एनर्जी अंदर आई और उनने तबाही मचा दी, ए ए को ए से अलग कर दिया और बी को <coughs> बी से अलग कर दिया। अब दिल जले बन गए, ये भी रो रहा है, ये भी रो रहा है, गाना चल रहा है, परदेसी मेरे यारा वादा निभाना, मुझे याद रखना कहीं भूल ना जाना। चलता रहा दो चार दिन, दो चार दिन गाना चलता रहा। फिर क्या हुआ? इनने कहा यार अब नए बॉन्ड बनेंगे, इनने कहा नए बॉन्ड बनेंगे। कौन से बॉन्ड बनेंगे? एबी के बॉन्ड बनेंगे, क्योंकि सर बन रहा है ना फाइनल बॉन्ड। अब फिर से वो जुड़ने वाला है, अब दो तोता मैना पास आने वाले हैं, ए और बी, ए और बी। पहले एक काम करो, इतना नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ता हूं, इतना नोट डाउन करो जल्दी। चलिए हो गया सर, तो अपन ने बॉन्ड तोड़ लिया, बॉन्ड टूट गया, कितनी एनर्जी लग गई सर? 10 जूल। अब क्या हुआ था सर, वो टूटे हैं तो अब वो जुड़ेंगे, जुड़ेंगे तो सर ए बी बनेंगे, और ए बी बनना, अब समझो सर पॉइंट यही है, जब बॉन्ड टूटा था एनर्जी लगी थी, अब जब बॉन्ड जुड़ेगा तो एनर्जी निकलेगी। सर यही पॉइंट समझना है। अगर मुझे इसको तोड़ना है तो अगर एनर्जी लगी है, मतलब एनर्जी अंदर आई है, कितने जूल की? 10 जूल की, तो अब जब ये बॉन्ड बनेगा तो एनर्जी क्या होगी सर? निकलेगी। इस केस में अब एनर्जी हो जाएगी एक्सोथर्मिक। क्या हो जाएगी सर? एक्सोथर्मिक। क्योंकि जब एक नए बॉन्ड बनते हैं तो एनर्जी निकलती है, और एनर्जी निकलती है तो उसको क्या कहते हैं? एक्सोथर्मिक। और एक्सोथर्मिक को नेगेटिव से बताया जाता है। किससे बताया जाता है सर? नेगेटिव से। क्योंकि सर बाहर चली गई ना, हमारी एनर्जी कम हो गई ना, कम हो गई तो किससे बताएँगे? नेगेटिव से। और सर आप बताओ <coughs> इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, मतलब इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एबी का कितना होगा? जल्दी बोलो। सर आपने अभी तो बताया था कि तीनों का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बराबर है, तो इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन 10 यूनिट का था, तो इसका भी कितना होगा? 10 यूनिट। सर 10 यूनिट को तोड़ने में 10 जूल की एनर्जी लगी थी, तो 10 यूनिट बनाने में कितने जूल की एनर्जी निकलेगी? सर 10 जूल की। मतलब इसके अंदर से जो एनर्जी निकल रही है वो भी कितने की निकल रही है सर? 10 जूल, और वो भी काय में होगी? माइनस होगी। कैसी होगी सर? माइनस होगी। अब बात समझना, मुद्दा खत्म। सर 10 जूल की एनर्जी लगी तोड़ने में, 10 जूल की एनर्जी निकल गई जोड़ने में, 10 जूल लगी <coughs> 10 जूल निकल गई, 10 जूल लगी 10 जूल निकल गई, तो लगी भी 10 निकली भी 10। तो अगर मैं आपसे रिजल्टेंट पूछूँ, क्या पूछूँ? रिजल्टेंट, कि सर ये बताओ कितनी एनर्जी अंदर आई या बाहर गई, तो आप कहोगे सर आई भी 10 थी गई भी 10 थी, तो सर कुछ भी चेंज नहीं हुआ, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। मतलब ये पूरी प्रोसेस में जब ये दो सॉल्यूशन मिले तो बॉन्ड टूटने में एनर्जी कितनी लगी? 10 जूल। जब ये दो लोग मिले तो बॉन्ड जुड़ने में एनर्जी कितनी निकली? 10 जूल। मतलब पूरी प्रोसेस हो गई और रिजल्टेंट एनर्जी कितनी हुई? जीरो। कितनी हुई सर? जीरो। मतलब अगर मैं आपसे पूछूँ रिजल्टेंट एनर्जी, एच मतलब सर इंथैल्पी, मैंने कहा ना इंथैल्पी और <coughs> एनर्जी को एक समान मानो। आगे क्या लिखा है सर? मिक्सचर। मिक्सचर का मतलब क्या कि डेल्टा एच मिक्स, मतलब जब मैंने सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिलाया उसके बाद <coughs> एनर्जी का चेंज कितना रहा। तो भैया एनर्जी का चेंज क्या हुआ? पहले 10 जूल की लगी, फिर 10 जूल की निकल गई, तो प्लस माइनस कैंसिल और कितनी हो गई? जीरो। मतलब डेल्टा एच मिक्स की वैल्यू कितनी आएगी? जीरो आएगी। सर ये दूसरी कंडीशन है किसकी? किसकी दूसरी कंडीशन है सर? किसकी दूसरी कंडीशन है? आइडियल सॉल्यूशन की। पहली क्या थी? ए का बॉन्ड बी बी का बॉन्ड किसके बराबर होगा? ए बी बॉन्ड के बराबर। दूसरी कंडीशन कि इस पूरी प्रोसेस में एनर्जी का चेंज कितना आया? जीरो आया। क्यों? 10 आई 10 गई, बात समझे? समझ में आया केस क्या था? तो आप समझ लो इस एक लाइन को समझाने के लिए मुझे इतना सारा बवाल करना पड़ गया। बात समझे? पक्का? कोई दिक्कत तो नहीं? <coughs> कोई प्रॉब्लम तो नहीं ना सर? पक्का क्लियर है? एक बार स्क्रीनशॉट मारो जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट मारो। ये दूसरी का कैरेक्टरिस्टिक्स है, दूसरी कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई है, जल्दी स्क्रीनशॉट मारो फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी। चलिए सर क्लियर हुआ? तो ये दूसरी कंडीशन थी जो मैंने आपको बता दी कि डेल्टा एच मिक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो। किसके लिए सर? आइडियल के लिए। किसके लिए सर? आइडियल के लिए। चलो अब आगे बढ़ते हैं सर। अभी थर्ड कंडीशन भी है, तीसरी कंडीशन भी है, आ जाते हैं आ जाते हैं सर। मजा तो आ रहा होगा, ऐसा तो नहीं है सर यार हम पढ़ाएँ और आप बुरा मान जाएँ, ऐसा होने नहीं देंगे हम। चलो इसको उड़ाएँ, इसको उड़ाएँ, उसको उड़ाएँ। चलो देखिए भाई काम बहुत अच्छे से करना है बिल्कुल। और किसको उड़ाने का है? इसको भी उड़ाओ, ये भी हो गया, उड़ाओ जल्दी उड़ाओ जल्दी उड़ाओ जल्दी उड़ाओ। <coughs> ये लो उड़ गया। अब आ जाओ, अब आ जाओ, जल्दी आ जाओ सर, जल्दी आ जाओ, बहुत मजेदार चीज आने वाली है। आप क्या देखेंगे? वॉल्यूम। मुझे बस एक बात बताओ सर, अब भी क्लियर कर दूँगा मैं, अब भी क्लियर कर दूँगा, पहले ये बताओ सर, ए का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितना था सर? 10 यूनिट है ना, अपन ने एक एग्जांपल लिया था। बी बी का कितना था सर? सर बी बी का कितना था <coughs> सर? 10 यूनिट। ये दोनों कब हैं? जब आपने सोल्यूशन नहीं बनाया। ये अलग लिक्विड ए है और ये अलग लिक्विड बी है। अब इन दोनों को जब मिला दिया तो सर क्या बन गया? ये लिखो, ऐसा लिख लो, आफ्टर मिक्सिंग, आफ्टर मिक्सिंग। अब किसका बॉन्ड बन गया? ए और बी का बॉन्ड। और इसका भी फोर्स कितना है सर? सर इसका फोर्स भी कितना है सर? इसका भी 10 यूनिट है। यही तो हमारी पहली कंडीशन थी कि सर ए बी बी दोनों के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसके बराबर है? ए बी के बराबर। अब समझो सर, अगर इन लोग के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बराबर है तो इनका वॉल्यूम भी बराबर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बात को समझिएगा, बात को समझिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट वाली बात है। इसको उड़ा रहा हूँ, इसको उड़ा रहा हूँ। <coughs> कहने का तात्पर्य क्या है आप वो समझो, बहुत मजेदार बात है सर, बहुत मजेदार बात है, बात कॉमन सेंस की है बस और कुछ नहीं है। मतलब सर मैंने ये ए ले लिया, ए का मॉलिक्यूल, और यहां मैंने फिर से ए का ले लिया ये मॉलिक्यूल, इन दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, है क्या नहीं है? अब इनका अगर मैं वॉल्यूम की बात करूँ तो इनका वॉल्यूम बनाऊँ, इनका वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम क्या होता है सर? जो जगह उनने ऑक्यूपाई करके रखी है वही वॉल्यूम कहलाती है। तो एक मैं ऐसा बना लेता हूँ वॉल्यूम, ये किसका वॉल्यूम हो गया सर? ए ए का। ऐसे ही सेम वॉल्यूम किसका होगा? बी बी का। ये बात तो क्लियर है ना? तो बी बी नहीं बना रहा हूँ, लेकिन अगर आप मानना चाहो तो वो भी मान लो, ठीक है। अब जब ए की रिएक्शन मैंने बी बी से करवाई होगी, किससे करवाई होगी? बी बी से, तो क्या बना आपका? ए बी बना।
बना के नहीं बना सर? तो इसका भी कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा और वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसी के बराबर है। ये रहा ए, कितनी दूरी पे? थोड़ा दूरी पे, ये बी, और दोनों का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। मतलब मान लो मैं कह रहा था ए और ए का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इतना था, तो <clears throat> बी बी का भी इतना ही था, और अब जो ए बी बना उसका भी इतना ही था, तो जो ए का वॉल्यूम था, जो वीबी का वॉल्यूम था, वही वॉल्यूम तो ए बी का होगा। होगा क्या नहीं होगा? पक्की बात है कि नहीं है? मतलब इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम सेम होगा। मैंने कहा इसको भी बना दो इमेजिनरी लाइन से, यही होगा वॉल्यूम। ये दोनों वॉल्यूम कैसे होंगे? सेम। सर ये दोनों को मिलाने के पहले की बात, ये मिलाने के बाद की बात है, पक्का। ये होगा कौन सा वॉल्यूम? ये इनिशियल वॉल्यूम। ये कौन सा वॉल्यूम है सर? इनिशियल वॉल्यूम। और ये वाला कौन सा वॉल्यूम है सर? मिलाने के बाद का है ना, फाइनल, तो ये फाइनल वॉल्यूम हो गया। अब मेरे को ये देखना है सर, मिलाने के बाद जो मिक्स वॉल्यूम आया, मतलब चेंज इन वॉल्यूम आया, वो कुछ आया है कि नहीं आया है। मतलब अब मैं क्या निकाल रहा हूं सर, आप लोग समझ गए होंगे, मैं निकाल रहा हूं डेल्टा वी मिक्स। जैसे मैंने अभी एनर्जी का चेंज निकाला था, वैसे अब मैं <coughs> वॉल्यूम का चेंज निकाल रहा हूं। देखो बहुत मजेदार है सर, बाद वाला वॉल्यूम मान लो, इसको मान लेते हैं बाद वाला वॉल्यूम है 10 10 10 10 10 एमएल ले लो, चलो 10 वॉल्यूम मान लो, कितना मान लो? 10 वॉल्यूम। इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी कितना था? 10 यूनिट, तो इसका भी कितना होगा वॉल्यूम? 10 वॉल्यूम होगा क्या नहीं होगा? मतलब पहले वाला वॉल्यूम और बाद वाला वॉल्यूम दोनों सेम है। और हम लोग चेंज कैसे निकालते हैं? V final minus V initial करते हैं क्या निकलते हैं? और फाइनल कितना है? 10, इनिशियल कितना है? 10, 10 माइनस 10 कितना होता है सर? 0। 10 माइनस 10 कितना होता है? 0। सर आ गई थर्ड कंडीशन, सर तीसरी कंडीशन आ गई, तीसरी कंडीशन आ गई सर कि वॉल्यूम का चेंज, जब आपने दो लिक्विड्स को मिलाया और सॉल्यूशन बन गया, तो वॉल्यूम का चेंज भी कितना होता है सर? जीरो होता है। अगर जीरो आ गया तो आपका आइडियल सॉल्यूशन है। एनर्जी का चेंज जीरो आ गया, आइडियल सॉल्यूशन है। और ये दोनों जीरो कब आएंगे? जब लिक्विड ए का बॉन्ड, लिक्विड बी का बॉन्ड और लिक्विड ए बी का बॉन्ड कैसा होगा? बराबर होगा। कैसा होगा? बराबर। यही तीनों कंडीशन है किसकी सर? आइडियल सॉल्यूशंस की। एक बार नोट डाउन करेंगे सर, मैं ये समझा रहा हूं, ये सब लिख लेना और उसके अंदर ये कंक्लूसिव लाइन लिख लेना। अभी मैं इसको सबको बताने वाला हूं, टेंशन बिल्कुल मत लो, ठीक है? तो फटाफट एक बार इसको नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी नोट डाउन। ठीक है सर, समझ में आ गया? तीन कंडीशंस मैंने आपको बता दी सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको चीजें बताई, ठीक है। चलो समझ में आ गया ना वॉल्यूम वाला, कि जो फाइनल वॉल्यूम जब आपने सॉल्यूशन बना दिया और जो इनिशियल वॉल्यूम दोनों कैसे हैं? बराबर है। जब बराबर है तो सर वॉल्यूम का कोई चेंज आया ही नहीं, वॉल्यूम का चेंज नहीं आया तो डेल्टा वी मिक्स कितना हो गया? जीरो हो गया। ये थर्ड कंडीशन थी। कैसी थी सर? थर्ड कंडीशन। स्क्रीनशॉट हो गया ना? चलो आप समझो सर, मैं पूरा लिख रहा हूं आइडियल सॉल्यूशन के लिए, एक बार मैं पूरा लिख के दिखाता हूं आपको, क्योंकि जरूरी है सर, लिखेंगे नहीं तो मजा कैसे आएगा। पहले आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन यह है कि राउल्ट्स लॉ फॉलो होना चाहिए। क्या फॉलो होना चाहिए? फर्स्ट, राउल्ट्स लॉ को फॉलो होना चाहिए। राउल्ट्स लॉ को फॉलो होने का मतलब क्या है सर? सर उसका मतलब यह है कि पी सॉल्यूशन जो आप एक्सपेरिमेंटली निकालोगे मशीन में नाप के, वो हमेशा किसके बराबर आना चाहिए sir? P naught A into X A plus P naught B into X B. ये वो हुआ जो आप मैथमेटिकल सॉल्व करके निकालोगे, कुछ आपका एक्स बार आएगा, और आप जब इसको एक्सपेरिमेंटली निकालोगे दोनों कैसे आने चाहिए? बराबर। अगर बराबर आ गए, vapour pressure experimentally as well as mathematically same आ गया, तो आप कह सकते हो सर राउल्ट्स लॉ फॉलो हो रहा है, राउल्ट्स लॉ फॉलो हो रहा है। दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन सर, दूसरी कंडीशन सर, <coughs> जो ए ए के बॉन्ड है और जो बी बी के बॉन्ड है वो हमेशा इक्वल होने चाहिए ए बी के साथ, मतलब इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बराबर होना चाहिए। ठीक है, मतलब कहने का यह तात्पर्य है, इसको भी लिख देते हैं, intra molecular force of attraction बराबर होना चाहिए किसके? Inter molecular force of attraction के, जो कि बात अपन ने अभी करी है। थर्ड, जब आपने ये करवाया तो कुछ बॉन्ड टूटे होंगे, कुछ बॉन्ड बने होंगे, तो ये बॉन्ड टूटना और बॉन्ड बनने में एनर्जी का चेंज हुआ होगा, तो जो इंथैल्पी चेंज आया है, क्या आया सर? इंथैल्पी चेंज, जिसको अपन किससे डिनोट कर रहे हैं? डेल्टा एच मिक्स, वो कितना आएगा? जीरो। मतलब जितनी एनर्जी लगी है उतनी एनर्जी निकल गई, इसलिए कोई भी चेंज नहीं आया, कितना आ गया? जीरो आ गया। ये थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स थी। और फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक्स जो मैंने आपको बताई, वॉल्यूम चेंज, और सर वो तो सबसे आसान था जिसको डिनोट करते हैं delta V mix. V mix क्यों बोला? सॉल्यूशन बनने के बाद, मिला ढुलाने के बाद अब वॉल्यूम का क्या चेंज आया, तो वो भी कितना आया था सर? जीरो आया था। क्यों आया था जीरो? रीजन मैं आपको बता चुका हूं, क्योंकि पहले वाले बॉन्ड और बाद वाले बॉन्ड दोनों बॉन्ड बराबर थे, दोनों बॉन्ड का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बराबर था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बराबर है तो <coughs> जितनी दूरी पे ये थे उतनी दूरी पे ये थे, जो वॉल्यूम इनका था वही वॉल्यूम इनका था, तो final volume minus initial volume बराबर बराबर माइनस करोगे कितना हो जाएगा? जीरो। तो ये चार कंडीशन थी जो आइडियल सॉल्यूशन की थी सर, ये आपको पता होना चाहिए। ये पढ़ने के लिए आज इतना समय लग गया, हर एक कंडीशन अच्छे से बताइए सर, लेकिन मैंने पूरा पर्याप्त तरीके से आज समझाया है, ठीक है। मजा आना चाहिए, मजा आना चाहिए। एक बार स्क्रीनशॉट मारो फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लो। तो भैया ये टूटे थे तो एक गाना बजा था, परदेसी मेरे यारा, उसके बाद फिर जुड़ गए तो फिर लगे हुए दूसरे गाने में, क्या गाना है गुनगुनाने लगे, बाद में बताऊंगा कभी कौन सा गाना फिर ये लोग गाने लगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, हटा दूं, चलो ये देख लो सर वही लिखा हुआ है, characteristics of <coughs> ideal solution. Ideal solution की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगी? Solution and its components obey Raoult's law. अगर राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं कर पाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए आइडियल सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन है जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करे। फिर जब आपने उन सॉल्यूशन को तैयार किया तो उनमें change in volume on mixing कितना होना चाहिए सर? जीरो होना चाहिए, जो कि ये लिखा हुआ है डेल्टा वी मिक्स। और जो चेंज आना चाहिए इंथैल्पी में मिक्सिंग करने के बाद वो भी कितना होना चाहिए? जीरो होना चाहिए, मतलब डेल्टा एच मिक्स भी कितना होना चाहिए सर? जीरो होना चाहिए। जैसे डेल्टा वी मिक्स जीरो है वैसे क्या है डेल्टा एच मिक्स जीरो है। ये बात आपको पता चलनी चाहिए। तो ये तीन चीज तो मैंने आपको बताई थी, बल्कि इसमें एक और नहीं है। क्या नहीं है? एक मिनट में बताता हूं, पहले इनको नोट डाउन करो। तो सर ये बात है, तीन सर कौन सी है गायब? अरे यार भाई अभी तो पढ़ाया था, वो भी लिख लेना, वो भी काम किए। सर ए ए का बॉन्ड और बी बी का बॉन्ड बराबर होता है किसके? ए बी के बॉन्ड के। जो मोहब्बत इधर थी वही मोहब्बत इधर थी और वही मोहब्बत उधर थी। ये नहीं है इसमें, तो ये प्लीज लिख लीजिएगा। अब रीजन देख लो, the main reason behind these three properties shown by an ideal solution is कि भैया the nature of molecular interaction forces do not change significantly. मतलब जो बॉन्ड इसका था, जो बॉन्ड इसका था, वही बॉन्ड किसका रहा उसका। सिर्फ इस वजह से ये तीनों की तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स का आना जरूरी हो गया, और अगर ये तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स आ गई तो हमने तभी इसको नाम दिया क्या सर? Ideal solution. मतलब इन तीनों के पीछे रीजन क्या है? ये मेन रीजन ये है कि भैया जो मॉलिक्यूलर फोर्सेस थे वो सबके कैसे हो गए? एक समान। और अगर एक समान हो गए तो फिर क्या भेदभाव? तो फिर कुछ भेदभाव होगा ही नहीं, सारे भेदभाव हट जाएंगे और सब जीरो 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 होता चला जाएगा। बात समझ गए? एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे एग्जांपल्स बताता हूं जल्दी। <clears throat> मजा आया? कोई दिक्कत तो नहीं ना सर? क्लियर हुआ ना? चलिए एक बार इसका और ले लो, जल्दी लो एक और बार। हाँ अब आ गया हूं सर। अब बात करेंगे एग्जांपल्स पे। एग्जांपल्स ऑफ आइडियल सॉल्यूशन, क्या क्या एग्जांपल सेट किए थे सर? तो मैंने कहा था सर ये वो सॉल्यूशन होंगे जो एक देश से हों, जिनके अंदर एक जैसा बॉन्ड हो, जो एक जैसे दिखते हों, वो ही रहेंगे। तो आप जरा ध्यान से देखो, ये सारे एग्जांपल्स जो हैं ये किसके हैं सर? आइडियल सॉल्यूशन के।
किसके हैं सर? Ideal solution. सर याद रखना ये एग्जांपल्स पेपर में पूछता है, एमसीक्यूज में एक आध पकड़ा देगा, बोलेगा कौन से टाइप का सॉल्यूशन है ये, आइडियल है कि नॉन आइडियल है, जल्दी बता दो फटाक से। आप देखो आ जाओ, बेंजीन जानते हो ना, बेंजीन को जानते हो, ऐसा होता है। और टॉलिन, टॉलिन को जानते हो, ऐसा होता है। तो अब देखिए दोनों एक ही प्रजाति के दिख रहे हैं क्या नहीं दिख रहे हैं? जब दोनों एक ही प्रजाति के तो दोनों के अंदर बॉन्डिंग भी एक जैसी होगी, तो जब दोनों को मिलाएंगे तो वो बॉन्डिंग जो पहले बॉन्डिंग थी उससे मैच कर जाएगी, इसीलिए इसको किसके अंदर रखा है अपन ने, ideal solution के अंदर। फिर आओ, हेक्सेन और हेप्टेन दोनों के दोनों अल्केन है, दोनों के दोनों क्या है, अल्केन है। हेक्सेन की बात करें तो भैया सी सिक्स एच फोर्टीन और हेप्टेन की बात करें तो सी सेवन एच सिक्सटीन। देखो सर दोनों में कार्बन, दोनों में हाइड्रोजन, बस एक कार्बन बढ़ गया है और कुछ भी नहीं हुआ है। तो इन दोनों के अंदर भी जो बॉन्ड इसके अंदर होगा वही बॉन्ड इसके अंदर, जैसे कि कोवेलेंट बॉन्ड, और जब दोनों को मिलाओगे तो दोनों के बीच में भी कौन सा बॉन्ड आएगा, कोवेलेंट बॉन्ड। और सब अगर सबके molecular masses, sorry molecular forces same हो गए तो कौन सा सॉल्यूशन बन जाएगा, ideal solution. सेम क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन, मतलब बेंजीन के ऊपर एक बार क्लोरीन लगाए और इधर बेंजीन के ऊपर एक बार ब्रोमीन लगाए। सर देखिए बेंजीन कॉमन है और क्लोरीन और ब्रोमीन दोनों के दोनों हेलोजन भी हैं, तो दोनों भी सेम फैमिली के हैं, तो भैया दोनों को मिलाने से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सेम बॉन्ड ही देखने को मिलेगा। इधर आओ, ethyl bromide, ethyl iodide, ethyl ethyl common है और ब्रोमीन <coughs> और आयोडीन फिर दोनों हेलोजन है, तो दोनों के अंदर जो बॉन्ड्स होंगे दोनों को मिलाने के बाद भी वही बॉन्ड्स बनेंगे, और अगर बॉन्ड सेम हो गए तो कौन सा सॉल्यूशन है, आइडियल है। इधर आ जाओ, इथिलिडीन डाइब्रोमाइड और प्रोपिलिडीन डाइब्रोमाइड दोनों के दोनों कोवेलेंट कंपाउंड है, दोनों को मिलाने के बाद भी कोवेलेंट कंपाउंड बनेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लास्ट में भी आप देखोगे तो ऐसा ही है। सर बस इतना याद रखो, दोनों एक जैसे हैं, दोनों अगर एक जैसे हैं तो इसके बॉन्ड इसके बॉन्ड सब सेम होंगे, और दोनों को मिलाने के बाद भी बॉन्ड कैसे रहेंगे, सेम। और अगर ये कैरेक्टरिस्टिक्स आ गई कि ए ए, बी बी और ए बी तीनों के बॉन्ड सेम है, तो कौन सा सॉल्यूशन है, ideal solution. क्या है, ideal solution. तो ये है एग्जांपल्स ऑफ ideal solution. चमका क्या नहीं चमका? मेरे हिसाब से आज आइडियल तो चमक गया होगा, ऐसी दिक्कत की बात तो नहीं है, हम पढ़ाएं और समझ में ना आए ऐसा तो नहीं है, ठीक है। कुछ ऊपर नीचे गया हो तो बताइएगा, लेकिन <coughs> मेरे हिसाब से तो हाँ जितना हो सकता था सर पूरा कर दिया है, ठीक है। एग्जाम्पल की फोटो ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी ले लो, जल्दी ले लो एग्जाम्पल की, की फोटो। हो गया सर? तो कैसा रहा आइडियल ये बताइए, बढ़िया था?
बढ़िया था कि नहीं था? मजा आया? तो ये था सर अच्छे बच्चे, आज्ञाकारी शिष्य, आज्ञाकारी सॉल्यूशंस जो मानते हैं कि राउल्ट्स लॉ अच्छा है, राउल्ट्स लॉ बढ़िया है, राउल्ट्स लॉ बढ़िया है, वो मानते हैं ये अपने कौन? Ideal solutions. क्लियर है बात? बात चमकी, बात क्लियर, पक्का मान लूं, क्लियर है ना? ठीक है सर, अगर बात क्लियर है तो फिर ठीक है, अगर बात क्लियर है और सब कुछ बढ़िया चल रहा है तो बने रहिए मेरे साथ और Magnet Brains के साथ। सर ये अपन ने आइडियल खत्म कर दिया आज, <coughs> कल सेम टाइम पे नॉन आइडियल, कल सेम टाइम पे नॉन आइडियल आपके सामने आने वाला है और आपको जबान देता हूं मजा आने वाला है, दिक्कत नहीं आएगी सर, मैं हूं ना, मैं हूं तो टेंशन क्यों ले रहे हो, समझ लेंगे अपन, देख लेंगे अपन, कर लेंगे अपन साथ में, ठीक है। तो भैया बस बने रहिए, सारे लेक्चर्स को देखते रहिए वाईटी पे, यूट्यूब पे तो आप देख ही रहे, साथ ही साथ अगर आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पे भी जाके आप सारे लेक्चर का लुत्फ उठा सकते हैं, बढ़िया प्लेलिस्ट के फॉर्म में मिलेंगे, जग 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 पूरे निपटा दो। बाकी फिर इंपॉर्टेंट सर टॉपर चेंज होने चाहिए, ये मेरा आपसे वादा है, आपने मुझसे वादा किया है सर होंगे चेंज, और अगर होंगे तो मैं देखूंगा जरूर। 95 प्लस का वादा है सबसे, लाने हैं, लाने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। Magnet Brains बहुत मेहनत कर रहा है, देखो <coughs> सर दो दो चैनल चला रहे हैं आप लोग के लिए, English medium, Hindi medium. English medium में CBSE की बात करें तो भैया class 11 12th one and only, बाकी सब्जेक्ट्स भी चल रहे हैं, जाइए पढ़िए। स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई ओलंपियाड जैसे कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, ये मान के चलिए। और हिंदी मीडियम की बात करें तो सर कोई अगर आपका फ्रेंड है तो उसको बताइए हिंदी मीडियम भी अवेलेबल है, वो भी आए, बढ़िया तरीके से पढ़ते चले, मजा आने वाला है, ठीक है। तो मिलते हैं कल के लेक्चर में जो और फाड़ू होने वाला है, लेकिन इसको पढ़ के रखेंगे पूरा आइडियल, नहीं पढ़ोगे ना दे पटापट आवाजें आने लगेंगी, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं फिर बाद में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.